साथियों नमस्कार, TEACHERSHIP में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों इस वीडियो में हम शिक्षक भर्ती परीक्षा के हिंदी सब्जेक्ट का संभावित उत्तर देखने जा रहे हैं। चलिए दोस्तों, हमारा पहला क्वेश्चन है, जिसका उत्तर पद प्रधान हो एवं प्रथम पद गौण हो खालिस्तान कहलाता है। ऑप्शन ए है व्यधिकरण तत्पुरुष समास, ऑप्शन बी है तत्पुरुष समास, ऑप्शन सी है अव्ययीभाव समास, ऑप्शन डी है कर्मधारय समास। दोस्तों याद रखिएगा, तत्पुरुष समास में जो है उत्तर पद प्रधान होता है और प्रथम पद गौण होता है, अर्थात अप्रधान होता है, इसलिए जो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी होगा तत्पुरुष समास। आगे बढ़ते हैं साथियों, अस्थिरता के कारण कहीं का न रहना का भाव व्यक्त करने वाली लोकोक्ति का जो अर्थ है, जो लोकोक्ति है पूछा जा रहा है, तो वह है दोस्तों याद रखिएगा, इसका जो आंसर होगा धोबी का कुत्ता न घर का न घाट का, इसका जो आंसर होगा यही होगा साथियों। आगे बढ़ते हैं, निम्नांक निम्नलिखित में से निम्नलिखित प्रश्न में अनेकार्थी शब्द दिया गया है, एक अर्थ शब्द के साथ लिखा है, दूसरा अर्थ बताइए पूछा जा रहा है दोस्तों। तो याद रखिएगा, बेला का एक अर्थ दिया है एक फूल, और उसका जो दूसरा अर्थ होगा अनेकार्थी में से दूसरा अर्थ होगा बर्तन। याद रखिएगा दोस्तों, इसका जो बेला का अनेकार्थी जो शब्द है बर्तन है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, कर्णोद्धार इनमें से कौन सी संधि है? तो याद रखिएगा दोस्तों, कर्णोद्धार जो है गुण संधि है। आगे बढ़ते हैं साथियों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाघव चिन्ह निम्न में से निम्न में से कौन सा जो है चिन्ह है बोला पूछा जा रहा है। तो इसका जो आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन डी होगा, क्योंकि लाघव चिन्ह का उपयोग जो है किसी भी शब्द को शॉर्ट करने के लिए उपयोग किया जाता है। जैसे कि डॉक्टर में डॉक्टर शब्द में डॉक डॉक लिख कर ये लाघव चिन्ह लगा दिया जाता है, तो इसे जो है दोस्तों लाघव चिन्ह कहा जाता है, इसलिए इसका जो आंसर होगा ऑप्शन डी होगा। उपसर्ग की विशेषताएं होती है, ऑप्शन ए है दो, ऑप्शन बी है तीन, ऑप्शन सी है पाँच, ऑप्शन डी है चार। तो निश्चित रूप से दोस्तों इसका जो उपसर्ग की विशेषताएं होती है वो तीन प्रकार के होती है, तीन विशेषताएं होती है। जैसे कि पहला देखा जाए तो शब्द के अर्थ में नई विशेषता ला देती है सामने में जुड़कर। जब शब्द के कोई भी शब्द के सामने में कोई शब्दांश जुड़ता है तो शब्द के अर्थ में नई विशेषता ला देती है। और दूसरा देखा जाए शब्द के अर्थ को उलट भी देता है, सामने में लगकर शब्द के अर्थ के जस्ट विपरीत हो जाते हैं, जैसे कि अर्थ का अनर्थ। तो इस प्रकार का जो है दोस्तों मतलब उलट, उसका अर्थ उलट भी जाता है। और तीसरा देखा जाए तो शब्द के अर्थ के इर्द गिर्द रहना या आसपास उसी के भावार्थ में रहना, जैसे कि क्रमण में अगर परि लगा दिया जाता है परिक्रमण, तो याद रखिएगा उसका जो भावार्थ है लगभग उसी के जैसा है। तो यह जो है तीन प्रकार के जो है इसकी विशेषताएं होती है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित वाक्यांश हेतु शब्द होगा जो प्रमाण से सिद्ध ना हो, तो याद रखिएगा दोस्तों इसका जो आंसर होगा अप्रमेय होगा। जो प्रमाण से सिद्ध होता है उसे प्रमेय कहते हैं और जो प्रमाण से सिद्ध ना हो उसे अप्रमेय कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, हनी तेज दौड़ती है, इस वाक्य में तेज क्या है? तो याद रखिएगा साथियों, इसका जो आंसर होगा रीतिवाचक क्रिया विशेषण होगा। इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी होगा। आगे बढ़ते हैं, हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, निम्नलिखित मुहावरे का अर्थ है कंठ का हार होना। तो निश्चित रूप से दोस्तों इसका जो आंसर होगा बहुत अधिक प्रिय होना चाहिए, इसका जो आंसर है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, कल्पांत कौन सी संधि है? तो याद रखिएगा दोस्तों, कल्पांत जो है, कल्पांत जो है दोस्तों याद रखिएगा, यह जो है कल्पांत जो है स्वर संधि होगा, याद रखिएगा। कल्पांत कौन सी संधि है, यह इसका जो आंसर होगा साथियों, कल्पांत कौन सी संधि है पूछा जा रहा है दोस्तों, तो याद रखिएगा कल्प धन अंत अर्थात अ धन अ मिलाकर आ हो रहा है, इसमें दीर्घ स्वर संधि है दोस्तों। तो निश्चित रूप से यहाँ ऑप्शन में दीर्घ स्वर संधि नहीं है, लेकिन इसमें स्वर संधि दिखाई दे रहा है, इसलिए इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी होगा, स्वर संधि होगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, युग्म शब्द बताइए, इति इति का अर्थ भेद है, तो याद रखिएगा इसका जो आंसर है दोस्तों समाप्ति फसल की बाधा, इसका जो आंसर होगा याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, संज्ञा प्रायः रहती है, तो दोस्तों संज्ञा जो है प्रायः उक्त तीनों पुरुषों में रहती है, याद रखिएगा। इसका संभावित आंसर जो है ऑप्शन डी होगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, आगे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेरणार्थक क्रिया के कितने रूप होते हैं? तो याद रखिएगा दोस्तों प्रेरणा प्रेरणार्थक क्रिया के दो रूप होते हैं, याद रखिएगा। पहला है प्रथम प्रेरणार्थक और दूसरा है द्वितीय प्रेरणार्थक। तो प्रेरणार्थक क्रिया के दो रूप होते हैं, याद रखिएगा साथियों। इसका आंसर जो होगा ऑप्शन सी होगा। आगे बढ़ते हैं, वाचन के कितने प्रकार होते हैं? दोस्तों याद रखिएगा वाचन दो प्रकार के होते हैं, सस्वर वाचन और मौन वाचन, तो इसलिए इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी होगा। आगे बढ़ते हैं, भाषा कौशल का रूप है, तो बोलना, सुनना, लिखना, पढ़ना, ये चारों जो है भाषा कौशल का रूप है दोस्तों, इसलिए इसका इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, याद रखिएगा। नौकर ने कहा कि जिस दुकान में गया था उसमें दवा नहीं मिली, यह कौन सा वाक्य है? याद रखिएगा दोस्तों, यह जो है यह जो है दोस्तों मेरे हिसाब से दोस्तों यह जो इसका जो आंसर होगा मिश्र वाक्य होना चाहिए, क्योंकि इसमें जो है एक वाक्य से दूसरा वाक्य जुड़ा रहता है मिश्र वाक्य में, तो इसका संभावित आंसर जो है ऑप्शन सी होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी वर्णमाला में उच्चारण के आधार पर वर्णों की संख्या जो जो है पूछी पूछी जा रही है दोस्तों। तो उच्चारण के आधार पर दोस्तों याद रखिएगा, उच्चारण के आधार पर देखा जाए तो 11 स्वर में अगर अह को भी उच्चारण के आधार पर देखा जाता है, जैसे कि हम कंठ, ओष्ठ, मूर्धन्य इस प्रकार के उच्चारण के हिसाब से बांटा गया है, उसमें 12 स्वर आ जाता है और पंचमाक्षर 25 मिलाकर 25 और 4 जो है अंतःस्थ और चार जो है उष्म व्यंजन, इस प्रकार के तैंतीस और बारह में तैंतीस जोड़ दिया जाए तो वो हो जाएगा साथियों पैंतालीस और अढ़ी अढ़ा करके जो है इन्हें भी उच्चारण के उसमें शामिल किया गया है। अर्थात देखा जाए तो दो तो सैंतालीस निश्चित रूप से इसका जो आंसर होना चाहिए दोस्तों सैंतालीस होना चाहिए। और पता नहीं कि व्यापम के द्वारा इसका आंसर क्या लिया जा रहा है, लेकिन इसका जो आंसर है दोस्तों सैंतालीस लेना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। खिड़की शब्द का खिड़की शब्द कौन सा शब्द है पूछा जा रहा है, फारसी, देशज, अनुकरण वाचक, अरबी। तो निश्चित रूप से इसका जो आंसर होगा देशज होगा साथियों। आगे बढ़ते हैं। गुण का अनेकार्थक शब्द होगा तो याद रखिएगा दोस्तों गुण का जो अनेकार्थी शब्द है इसमें का वो रस्सी है, याद रखिएगा इसका आंसर ऑप्शन बी है। आगे बढ़ते हैं। वर्ण अण का जो उच्चारण मुख के किस भाग से होता है तो याद रखिएगा दोस्तों इसका जो उच्चारण है मूर्धन्य है, याद रखिएगा मूर्धा से होती है इसका उच्चारण। अंशु इंजीनियरिंग बन गई होती यदि पॉलिटेक्निक की परीक्षा पास हो जाती, इस वाक्य में कौन सा काल दृष्टि गोचर हो रहा है? तो याद रखिएगा दोस्तों इसका जो आंसर होगा हेतु हेतु मत भूतकाल होगा, ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। इसका प्रूफ के साथ हम दिखाते हैं साथियों कि ये किस प्रकार हेतु हेतु मत भूतकाल है। तो वह क्रिया जो भूतकाल में संपन्न हो सकती थी परंतु नहीं हो सकी उसे हेतु हेतु मत भूतकाल कहते हैं। जैसे यदि मैं पढ़ता तो उत्तीर्ण हो जाता, यदि हम पढ़ते तो उत्तीर्ण हो जाते, यदि तुम पढ़े पढ़ते तो उत्तीर्ण हो जाते, यदि वह पढ़ता तो उत्तीर्ण हो जाता। इस प्रकार के जो इसी प्रकार से रिलेटेड जो शब्द दिख रहा है, इसलिए जो इसका आंसर होगा साथियों जो हेतु हेतु मत भूतकाल होगा आंसर इसका। आगे बढ़ते हैं साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मनोहर शब्द में कौन सा संधि है पूछा जा रहा है साथियों, तो मनोहर शब्द में विसर्ग संधि होगा इसका आंसर। आगे बढ़ते हैं, केंद्रित और अधिकता में क्रमशः प्रत्यय इस प्रकार का है, तो निश्चित रूप से दोस्तों इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी होगा ईतता। आगे बढ़ते हैं, एकता शब्द का पर्यायवाची होगा, तो एकता शब्द का जो पर्यायवाची होगा दोस्तों याद रखिएगा ऐक्य जो है इसका आंसर होगा ऑप्शन सी। आगे बढ़ते हैं, अनंत का विलोम शब्द है, तो याद रखिएगा दोस्तों अनंत का विलोम शब्द समी, समी ससीम है, याद रखिएगा। इसका जो आंसर है दोस्तों अनंत का विलोम शब्द का जो आंसर है वो ससीम है, याद रखिएगा, ऑप्शन डी इसका आंसर होगा। इस प्रकार साथियों इस वीडियो में हमने हिंदी के प्रश्न पत्र का जो संभावित उत्तर है उसे आप, आप सभी के सामने प्रस्तुत किए। आने वाले वीडियो में हम एक और सब्जेक्ट का प्रश्न पत्र लाने का कोशिश कर रहे हैं साथियों। तब तक के लिए देखते रहिए आपका अपना चैनल TEACHERSHIP। धन्यवाद साथियों।